मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 8.4 जो एनसीईआरटी बुक टेंथ क्लास का प्रश्न क्रमांक पाँच का भाग नंबर चार को इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्व करेंगे। यदि वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो एक लाइक कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए, प्रश्न जो इस तरह से लिखा हुआ है और संकेत में कुछ दिया हुआ है कि वाम पक्ष और दायां पक्ष को अलग-अलग सरल करना है। ठीक है, वाम पक्ष और दायां पक्ष को अलग-अलग इसमें हमको सरल करना है। वाम पक्ष कहा गया है एल एच एस, जो बायां पक्ष को कहा गया, और दायां पक्ष को आर एच एस कहा गया, जो ये दोनों को अलग-अलग हम लोग को सॉल्व करना है। तो आइए देखते हैं इसे हम सॉल्व कैसे करते हैं। और दोस्तों एक बात बता दें कि ये फार्मूला है और ये फार्मूला को आप याद रखेंगे, जिससे कि ये चैप्टर बनाने में आपको काफ़ी आसान हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं सबसे पहले कि हम लोग एल एच एस से चलते हैं। ठीक है, एल एच एस से, ठीक, देखिए एल एच एस हमको इसमें दिया क्या है, तो एल एच एस हमको है दिया हुआ कि एक प्लस सेक ए और बट्टे में क्या है सेक ए। ठीक है, इसे हम क्या करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे क्या वन प्लस और सेक ए, सेक ए का फार्मूला हम क्या यूज करेंगे, देखिए सेक थीटा बराबर क्या है एक बटे कॉस, तो यही हमको यूज करना है। तो यहाँ लिखेंगे क्या एक और बट्टे में कॉस ए, और यहाँ फिर बट्टे क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा सेक ए। ठीक है, इस तरह से हो गया। अब यहाँ हम क्या करेंगे, इसके नीचे नहीं कुछ तो एक करेंगे और इसे यहाँ पर हम बट्टा पर का जोड़ कर लेते हैं। ठीक है, तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम इसका हो जाएगा कॉस ए। ठीक, अब इसे हम जब बटा पर का जोड़ करेंगे तो एक एकम एक और एक से कॉस में गुना होगा तो क्या होगा, यहाँ पर कॉस ए ही होगा और फिर प्लस का प्लस। ठीक है, कॉस ए कॉस ए से एक मतलब में कट जाएगा, एक में एक से गुना करेंगे एक, और यहाँ क्या हो गया, इसे भी हम क्या करेंगे बदल लेंगे। इसे यहाँ जो लिखा हुआ है सेक ए, इसे हम क्या चेंज कर लेंगे, ऐसे ही कॉस ए लिख लेंगे। ठीक है, इस तरह से हो गया। अब यहाँ क्या हो गया, ये चार भाग में आ गया, तो इसे क्या करना है हमको, इस तरह से लिखेंगे कॉस ए प्लस वन और बट्टे में क्या लिखेंगे ये कॉस ए। इस तरह से हो गया पहले ये दोनों। अब इसके बाद हम उल्टा देंगे और इसे उल्टा के लिखेंगे, लिखेंगे क्या कॉस ए और बट्टे में एक। अब क्या करेंगे हम कॉस ए से कॉस ए काट देंगे, हमें बच गया क्या, तो यहाँ कॉस ए प्लस वन बच गया, तो क्या हो गया कॉस ए और प्लस वन हमें यहाँ पर बच गया। तो ये हमें क्या आ गया, तो ये हमें एल एच एस का भाग आ गया। ठीक है, फिर अब हमें क्या करना है, अब आर एच एस से। क्या करना है, आर एच एस से। अब आर एच एस का भाग हमको तोड़ना है, जो कि आर एच एस का भाग हमें क्या दिया है, साइन स्क्वायर ए बराबर एक माइनस कॉस ए, ये हमें दिया है। और इसी को तोड़ने के बाद क्या करना है, जो एल एस एस का वैल्यू जो आ गया हमको कॉस ए प्लस वन, यही हमको यहाँ पर लाना है। तो क्या कर लेते हैं, आर एच एस का प्रश्न लिखते हैं। तो क्या दिया है कि साइन स्क्वायर ए और बट्टे क्या दिया, वन माइनस कॉस ए। अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, देखिए साइन स्क्वायर है तो यहाँ सूत्र क्या होता है, एक सूत्र होता है साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, ये सूत्र होता है। यहाँ पर क्या होता है, यही सूत्र हो जाता है। अब ये सूत्र हो जाता है तो क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ लिखना पड़ेगा one minus cos square A और बट्टे क्या लिखेंगे यहाँ, एक माइनस कॉस ए। ठीक है, अब अगला पोजीशन क्या होगा, यहाँ जो ये कॉस स्क्वायर ए जो दिया, हम यहाँ पर मन से क्या लिख सकते हैं, इस पर स्क्वायर चढ़ा सकते हैं। यदि जब हम इस पर स्क्वायर चढ़ा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, formula A square minus B square का फार्मूला हो जाएगा, A square minus B square आ जाएगा। और इसका सूत्र क्या होता है, A plus B into A minus B. तो इसी को क्या करना है, एक बार प्लस में लिख देंगे और एक बार माइनस में लिख लेते हैं। तो लिखेंगे क्या, वन प्लस कॉस ए और फिर कोष्ट में क्या लिखेंगे, वन माइनस कॉस ए और बट्टे क्या लिखना पड़ेगा, ये वाला वन माइनस कॉस ए। ठीक है, अब वन माइनस कॉस ए से कॉस ए कट गया तो बराबर में बच गया क्या यहाँ पर, तो बराबर में हमको बच गया वन प्लस कॉस ए, ये चीज हमें बच गया यहाँ। ठीक है, तो इसको क्या कहा गया, आर एच एस और एल एच एस, हमें दोनों एक दूसरे का बराबर आ गया। तो लिखेंगे क्या, इसीलिए लिखेंगे यहाँ पर एल एच एस बराबर आर एच एस सिद्ध हुआ। क्या लिखना पड़ेगा, सिद्ध हुआ, क्योंकि हमें यहाँ पर कहा था कि वाम पक्ष और दाएं पक्ष, एल एच एस और आर एच एस दोनों को बनाने के लिए, और दोनों को जब बढ़ाएं तो एल एच एस का वैल्यू इतना आ गया आंसर और आर एच एस का भी इतना ही आ गया, मतलब दोनों का सेम आ गया। तो यहाँ पर लिख देना पड़ेगा, इसलिए एल एच एस बराबर आर एच एस। दोस्तों आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया होगा तो एक लाइक कर लेंगे और चैनल को क्या करेंगे तो आप लोग सब्सक्राइब कर ही लेंगे।